ईजित थालक ने कशब आधाया भूर। अपपा अजित पेटा मुझे तीन हजार रुपै चाहिए है कब? मुझे किताब अरे थी अगर आप कल दे सकें तो ये किताबें इतनी महिंगी कैसे हो सकती है समय में नी आता मेनि मेडिकली खिताबें इतनी महंगी होती है लेलना बिटा, अकल दे दूँगा आपके सर में दर्थ हो रहा है, तबा दू नहीं बिटा, पैंटी तूँगा, तुम पढ़ो चाय बना दू, आपको ठकेवे से लग रहे हैं, परिशान है नहीं बेटा, बिलाब, मुझे क्या परिशानी होगी वहाँ याद आया, वो कब जा रहा है वो तो चलाई जाएगा आजकल में ये आपको क्या हो गया था, बजाएसके कि उसको मना करते, और शेयर ही नो लगे और ये सन्मा की बच्ची, बुद बन के बैटे आईशा को जवाब ही नहीं है, उन्हें को क्यों शॉपिंग की पड़ी रहती है अब अशिदा बेगम जब एक इनसान ने फैसला कर ही लिया, तो उसे कैसे रुपता और फिर ये उसके मुस्तक्बिल का सवाल है, उसे जाना ही चाहिए आपकी अपनी बेटी का मुस्तक्बिल तबा हो जा है, उसकी कोई फिकर नहीं है आपको क्या होगे आपको, बेटी का मुस्तक्बिल क्यों तबा होने लगा अगर वह वहाँ से काम्याव होकर आता है, तो सल्मा की जिंदगी भी तो बहुत अच्छी गुजरेगी अगर वह वहाँ से वापस आया तब ना, और अगर उसमें वहाँ शादी कर ली तो फिर क्या होगा वो ऐसा इंसान नहीं है, सिर्फ च्छे माँ की तो जा रहा है च्छे माँ के बज़ाए अगर वो छे साल वहाँ रुकिया, तो वापस कौन लेकर आएगा उसको जो खासान निकाह हो जाता, तो आउम में जंजीर तो पर जाती लगके के और अगर वो निकाह करके खाय हो जाता फिर अरे वह ये तो फिर किसमतों के चक्कर है, लेकिन इंसान अप्वी तरह से तो पूरी कोशिश कर ले ना अब नहीं, अब आपस बेटों की बहसों बंद करेंगी, हाँ, कभी अबू से भी तो कोई उनका मसला पूछ लिया करेंगे आप तुम्हारे अबू की तो ये पुरानी आदत है, जरा परिशानी होती है चुपसाद लेते, बीमारी हो तो मज़ा आले के कभी किसी को बता दे तब अच्छी के आपकी? हाँ, तब अच्छी के, मैं रस्टूर जा रहा हूँ, अभी आता हूँ अभी तो आप आयते, ये चुर्नाति हम जड़ी काम व्यारा आका है, जल्दी आजो मा मैं निगाता, और एक खतरनाक किसीम के जवयासीम होते है इसमें, नजर भी नहीं याता, मुझे नजर आरे हूं मेरे खालू कहा करते थे बेटा इम्रान जिंदगी में कभी मोभबत नहीं करना सारी जिंदगी सर पगड़ के रहा पड़ेगा आस उनकी बात मानली होती मैंने आज ये दिन तो नहीं देखना पड़ता मेरे को तो बेटा किसमें तुम्हें कहते हैं ती मुश्किल जगा तुम्हें पेदाश की तारीख और बागी डीटेर्स दे दे तागे में तेरा जाच्चा निकला दूँ यार तारीखे पेदाश के बारे में तो सब फंक्यूज है ये यादरा ये काफी है वरना इतने बड़े सदमें के बाद तो लोग अक्सर चीरे भूल जाते हैं तो बा तो क्यों जाओ यासे मुझे नहीं करना तुम्हें नराज कियो हो रहे लाए ये मैं कुछ नी बोलूगे तू बस मेरा जाइटा जल्दी बना देना इसमें साधी के तरह जरूर अदेना ताकि मेरेको असानी हो जाए तेरीको ये साधी करने की कब है अबा कह रहते है ये च् प्रेज में रखम भी लेगी ना, ये फिक्प्री लगाने में पामाईगी है, हाँ, समझ या, समझ या, समझ या, तू फिकर नहीं का नमरान, मैं ऐसा चक्कर चलाओंगा ना, कि तेड़ी शादी सौफ सुपारी की फाक्षी में ही होगी, हाँ, अब खाले गोल कपा, खाले ख बोलते रो, मैं सुन रहा हूँ, बलके बेटर यह होगा कि काम की बात करो काम की बात यह है कि आप वो प्लॉट खाली करें, वो मिस्स कान करें, प्लीस तुम्हारा तो नहीं है, जो फिकर में दूबले हुए जा रहे हो, जब मिस्स कान को ख्याल आएगा, तो देख लेंगे अजीब शेख सेब, मैं उनका मैनेजर हूँ और यह मिरी जिम्हदारी है, प्लीस, खाली करें वो मैनेजर ही हो, कोई पार्डनर नहीं जो तुम्हारे जेख से कुछ जा रहा है, मैं वहाँ बंगले बन्वांगा आप बंगले नहीं बन्वा सकते हैं, वो प्लॉट मिस्स कान का है, दो मिनिट में आपको भाद निकालने की हैं महां से वो, उनकी मिल्कित हैं वो मिल्कित सिर्फ कब्से की होती है और उस पर अब बेरा तब्सा है, आप किसी को कैसे किसी के प्लॉट पर अबाद कर सकते हैं, ये गेर कानूनी है कानूनी चीज़ों को साबस करने के लिए अदालत जाना पड़ता है, और फिर ऐसे केस, लंबे चलते हैं, कौन जाएगा अदालती, तुम या मिस्स खान, अब क्या चाहते हैं इस मामले से अलग अट जाओ, और चुप करके बेठे रो ये मेरी लौकरी का सवाल है जितनी तुमारी दो साल की तनफ़ा है, मुझ से ले लो, और इस मामले से आँखें बंद कर लो ज्यादा तावन करोगे तो और भी मिल जाएगा और अगर मैं ऐसे ना करूँ तो तो बेरो कुफ यह होगी ये तुमारी अब तुम जाओ, आराम से सोचो, फिर वापस आजाना मुझे कोई जल्दी नहीं है रफिससा तुमान गएपसे हौ शब अपले कि, किसा रभा, कि सबना? कि सबना कि सबस्ति varies! शब कि सबस्ते हौ कि सबस्ति माव अपल रभा किसको कर भर झांग, अशे टे लिसे कर लाईए, कि लब अए जपाईए कि लुष कर मों कि लुष कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि तुम जेबू का ख्यार रखा करो अही क्या उसे कुछ हो गया है हुआ कुछ नहीं है बस ऐसी कह रहा था नहीं तुम बेखर रहो मैं उसका ख्यार रखती हूँ बस क्या करूँ मैं भी तनी उलजी दी हूँ ना शाम को जाओंगी में उसकी तरफ किस वक्त बस जैसी टाइम मिलते है फिर भी कोई अंदाजा क्या हो गया अली मुझे तो तुम खासे परशान लग रहे हो ने ने बात कुछ नहीं है वो बस तुम जैबू से में गया ना क्या यही कि मैंने फोन किया था अच्छा नहीं बिताओंगी खुदा फैस इतना फजूल फोन खुदा यह दिन किसी को ना दिखाए खुदा दुदा सबस्दा झाल झाल झाल